जय हिंद फ्रेंड्स, मैं मुकेश सिंह आज फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल के SpunkySpoken Vocab सीरीज में। और फ्रेंड्स, आज जो हम सीखने वाले हैं वो टॉपिक बताने की आवश्यकता नहीं, आप थंबनेल पे देख ही लिए होंगे। ये बिना देरी किए सीधा टॉपिक पे चलते हैं और उसे सीखते समझते हैं।
Ladies and gentlemen, are you ready? The show is about to start. Three, two, one.
तो बात करें अरहर दाल की तो उसे अंग्रेजी में बोलते हैं पिजन पी। काला चना को ब्लैक ग्राम या ब्लैक चिक पीज भी बोलते हैं। चना दाल को चीक पीज स्प्लिट, मटर दाल को मटर दाल, पीली मूंग दाल को स्किन्ड दाल, हरी मूंग दाल को स्प्लिट ग्रीन ग्राम, साबित मूंग जो अक्खा मूंग होता है उसे ग्रीन ग्राम बोलते हैं। मसूर को ब्राउन लेंटिल, मसूर की दाल को रेड लेंटिल, साबित मसूर को यानी सादी साबित मसूर दाल जिस जो उसका केवल छिलका उतारा रहता है उससे हम होल रेड लेंटिल बोलते हैं। उड़द को ब्लैक ग्राम, उड़द की दाल को स्प्लिट ब्लैक ग्राम, धूली उड़द की दाल को वाइट लेंटिल, कुल्थी दाल को हॉर्स ग्राम, काबुली चना को चिक पीज, सफ़ेद मटर को वाइट पीज, सेम को लिमा बीन्स, लोबिया को black eye pea, black eyed beans भी बोलते हैं। राजमा को किडनी बीन्स, सोयाबीन को सोयाबीन, मूंगफली को पीनट, मकई को होल कॉर्न, मूंग दाल को ग्रीन ग्राम या मूंग बीन भी बोलते हैं। हरी मूंग दाल को छिल जो छिलका सहित होता है उसे स्प्लिट ग्रीन ग्राम बोलते हैं। धूली पीली मूंग दाल को जो थोड़ी सी वॉश की हुई होती है उसे येलो मूंग या ग्रीन ग्राम स्क्रीन स्किन भी बोलते हैं। दो नामों से जाना जाता है। उड़द को ब्लैक ग्राम जो पहले भी बताया हुआ हूँ, या उड़द बीन भी बोला जा सकता है, उड़द बीन। उड़द दाल छिलका सहित वाले को स्प्लिट ब्लैक ग्राम, धूली उड़द दाल को जो थोड़ा वॉश किया रहता है उसे स्किन्ड ब्लैक ग्राम या वाइट लेंटिल भी बोलते हैं। मसूर को रेड लेंटिल, मलका मसूर यानी सबूत मसूर का जो दाल होता है उसे होल रेड लेंटिल बोलते हैं। मसूर दाल को स्प्लिट रेड लेंटिल भी बोल सकते हैं। कुल्थी दाल को या कुर्थी, कुर्थी या गांव में कुर्थी ही बोलते हैं कुल्थी दाल, जो खास करके जो स्टोन वगैरह हो जाता है ना पेट वगैरह में, तो उनको दिया जाता है ताकि थोड़ा अच्छे से सफाई हो जाती है। और ऐसे भी बहुत काम का दाल है वो। तो उसे हॉर्स ग्राम या फिर कुल्थी बीन भी बोल देते हैं। खेसारी दाल को ग्रास पी, मोठ दाल को मोठ बीन, मटर को तो पीज बोलते हैं, मटर दाल को येलो स्प्लिट पीज बोलते हैं, चना दाल को स्प्लिट चिक पी या स्प्लिट बंगाल ग्राम, चना एक यानी कि वो काबुली चना को चिक पी भी बोल देते हैं, काला चना को ब्लैक चिक पी या ब्लैक ग्राम भी बोल देते हैं, राजमा को किडनी बीन, सोयाबीन को सोयाबीन, सेम को लीमा बीन, मूंग दाल को कभी कभी अजुकी बोल देते हैं किसी किसी कंट्री में, हमको लगता है अमेरिकन कंट्री में ज़्यादा बोलते होंगे रेड मूंग दाल, या फिर रेड मूंग बीन भी बोल के काम चलाया जा सकता है। बकला को ब्रॉड बीन भी बोलते हैं। अब देखो भैया, इसमें कोई कोई चीज़ें जो है दो बार रिपीट हुई हैं, तो उसमें कुछ ना कुछ ज़रूर अंतर है तभी वो रिपीट हुई है। हो सकता है कभी कभी एक ही चीज़ों को दो नाम से जानते हैं, वही रिपीट हुई हैं, तो उसे भी अच्छे से स्टडी करें ताकि कभी भी किसी प्रकार का प्रॉब्लम ना हो। तो आज के लिए बस इतना ही, और मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव साबित होने वाली है, क्योंकि जितने भी English Speaking के स्टूडेंट हैं खासकर उनके लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ये वीडियो, क्योंकि जब तक अब हम जानेंगे नहीं कि अपनी नेटिव लैंग्वेज में हम इन चीज़ों को ये बोलते हैं और उसे English में हम क्या बोलेंगे, तब तक हम बोल कैसे पाएंगे। तो सबसे जो फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए हमारी, Vocab पे पूरी कमांड होनी चाहिए। इसलिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखना और सुनो। इसमें बहुत मेहनत लग रहा है भैया बनाने में। तो इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और हर एक ग्रुपवा में शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ ले सकें। और लाइक करना भी ना भूलें ताकि मेरा भी मोटिवेशन बना रहे, उसी से तो पावर मिलता है। So thanks for listening and watching my friend. See you next video. Thank you, thank you so much.